हुआ क्या उससे पूछा कि आप अखवार पढ़के आयों तो उसने कहा सर बिलकुल पढ़के आया हो अब उससे पहले क्या थी अखवार की छुटी थी आया नहीं था अखवार तो उसने कहा कि अखवार कैसे पढ़के आ गया आप कल तो बंद था तो अपने को जूट नहीं पागी दुआ ने अस्वं पे अधिकार कर लिया लेकिन जैसे ही सापुरी दीप युद की गोशना कर दी युद के बाद कई हिस्सों पे अधिकार कर लिया अंग्रेजों ने और यांडवू की शंदी हो जाती है ब्रहमा और अंग्रेजों के बीच 1826 में उस संदी में अस्व इसलिए वहां पर सबसे पहले अपसपा लागू किया था अपसपा कानून है जिसमें इसेना को इस प्रतम बार है तक गुनी सो अठाओन में जंबू कस्मीर में अब अपस पर क्या है कब से लागू है यह सब आप का यार में पड़ी ऑस्सम मनिपूर का छेतर अंग्रेज्वों को मिला यह चेतर किसको दे दिया भारत को दूसरा काहा मनिपूर को शवतंतर राज्ज्य के दरजाइद हो अभी तक कोई अधिकार में लेलेता था रहेगा प्रमा में प्रावदान याधर रख लेना रेजिडेंट रहेगा और दूसरा ये कहा कोलकाता में ब्रमा का रहेगा कोलकाता में ब्रमा का रहेगा तो यांडवु की संदी कव हुई 1826 एक बार फिर देखते हैं अपन पागी दौआ ब्रमा का साशक था उसने 1821 में अधिकार कर लिया असम पे लेकिन जैसे ही उसने साहपूरी दीव जो चटगाओं के पास था उस पे अधिकार किया तो गवर्नर जनरल था लाड एमस्ट उसने युद की गोशना कर दी और जैसे असम था मनीपूर था कछार है वहां तना सरीम के ये कई हिस्से थे उन पे अधिकार कर लिया अंग्रेजों की सेना ने और एक सं संदी या अंडवो की संदी में मुख्य प्रावदान तीन थे असम मनीपूर का चेतर अंग्रेजों के अधिकार में रहेगा सवतंत्र मनीपूर राजे को मानेता दी जाएगी और ब्रमा में अंग्रेजी रेजिडेंट और कोलकाता में ब्रमा का रेजिडेंट रहेगा पर ब्रह्मा की राजा पागी दोवा ने असम पे अधिकार कर लिया। लेकिन जब ब्रह्मा ने सहपुरी दीप पर अधिकार किया लेकिन ब्रह्मा ने जब सहपुरी दीप पर अधिकार किया तो लार्ड एम हर्ष्ट ने युद की गोशना कर दी। युद की गोशना कर दी। फिर अंग्रेजो ने कई छेत्रों को जीत लिया वोली खाना ही जरूत नहीं सीधा ही लेकिलो यांडभू की शन्दी। इसमें फर्ष्ट प्रावदान लिको असम मनिपूर और एक छेतर था अराकान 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 वरतमान में पड़ता है। म्यानमार में तो असम मनिपूर और अराकान पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। सेकंड पॉइंट सवतंतर मनिपूर राज्य को मानेता दी गई। तीसरा पॉइंट ब्रह्मा में अंग्रेजी रेजिडेंट तथा कोलकाता में ब्रह्मा का रेजिडेंट रहेगा। अब अपन देखते हैं दित्तिय आंग्रेज ब्रह्मा युद्य। फोटा सा युद्य था अठारा सो बावन में गवार्नर जनरल ता डल होजी। गवार्नर जनरल कोन था डल होजी। इसके कारण क्या थे। दो मुखे कारण थे। एक तो एक नया सासक बनता है यहां पर थेरा वदी। उसने कहा कि मैं यांडवो की शंदी को नहीं मानूंगा। यांडवो की शंदी को मानने से इंकार कर दिए। कि यह तो पहले वाले सासक ने की थी मैं इसको मानने को तयार नहीं हूं। तो अंग्रेजों ने कहा आप इसको मानने के लिए कैसे तयार नहीं हूं। लेकिन जो मूल कारण था। मूल कारण ये था कि अंग्रेज वहांक वहन साधनों पर अधिकार करना चाहते थे। वहां के वन साधनों के जितने भी ठेके थे लाईसेंस था प्रमिट था वो सारा अंग्रेजों की पास था। तो अंग्रेजों ने ये कहा कि वहां का ठेके तो हमें दे दो लेकिन उसके बदले हम करका बुगतान नहीं करेंगे तुम्हें किसको कहा थेरावधी को कहा थेरावधी वहां का सासकता उसको कहा कि जो उपरी ब्रमा में जो हमारे संसाधन है वनिय संसाधन है तो हम उसको ठेक पर लेंगे लेकिन आपको करका भुकतान नहीं करेंगे तब इसने भी कह दिया कि मैं भी संदी को मानने के लिए तयार नहीं हूं आपने जो यह संदी किये हैं यह पहले वाले सासक के साथ की थी पागी दवा के साथ की थी तो मैं संदी को मानने के लिए तयार नहीं हूं यहा दोने डल होजी ने एक वीड़ा डाल समुधर से आक्रमन किया लंभर्ट के नितरत उप्र जा उपरी रंगोण पर 6 पर दिरह उपरी बर्मा pequen अधिकार कर लिए यहां पर लंबर्ट जाता है और वो बात करता है थेरावधी से और थेरावधी को जो यह व्यापारिक समझा है थी उनके लिए यह बाचीत करता है लेकिन थेरावधी ने कहा कि इनको कर देना पड़ेगा और मैं इस संदी को तभी मानूंगा जब यह करका कमाफ समझा साफान करेंगे लेकिन इन्होंने मानने से ऐस्विकार कर दिया तो आंगरेजों के आत्म सम्मान का नाम लेकर जोशना करण यह ठो सम्मान को बचाइब कर रहे हैं दूसरा युद्ध हुआ औरूस्युद में उपरी बर्मा पर अधिकार हो गया तो कब हुआ दितिये युद्ध 1852 में किसके समय हुआ डल होजी के समय वहां सासा कौन था थेरा वदी थेरा वदी ने जो यांडवो की संदी थी उसको मानने से इनकार कर दिया क्यों कर दिया क्योंकि वहां के जो अंग्रेजी व्यापारी थे वो उपरी ब्रमा की जो वनिय संसादन थे उन पर अधिकार भी चाते थे लेकिन उनके उपयोग के बदले करका वुकतान नहीं करना चाह रहे थे उन्होंने एक लेटर लिखा जितने भी व्या लेकर लंबर्ड आकरमन करता है और उपरी ब्रमा पर अधिकार कर लिया दितिये युद इतना ही है तो इसमें लिखो कारण में पहला कारण लिखो उपरी ब्रमा में उपरी ब्रह्मा में इस्तित वनिय संशादनों को लेकर दोनों देशों के बीच विवाद होना तो जो वनिय संशादन थे उनको लेकर विवाद था दोनों के बीच में दूसरा इसमें लिख लो थेरा वदी द्वारा यांडवू की संदी को ने मानना सीधा लिखो इसमें लंभट के नेतरतों में लंभट के नेतरतों में एक जहाजी बेडा ब्रमा भीजा गया लंभट के नेतरतों में एक जहाजी बेडा ब्रमा भीजा गया लंभट ने अंग्रेजों की आत्म शम्मान का बहाना लेकर ब्रमा पर आकर्मन कर दिया अंग्रेजों ने उपरी ब्रमा पर अधिकार कर लिया और वही उनका टार्गेट था उपरी ब्रमा क्योंकि वहां की जो सागवान की जो संसाधन थे उन पर उनकी मुख्य नजर थी उपरी ब्रमा पर अधिकार हो गया तो तीसरा और छोटा सा यूद होता है वह 1885 में होगा तो लिखो तरतिय आंगले ब्रमा यूद वह 1885 में उस समय था डफरी और भारत में एक संगठन की स्तापना होई थी इसी समय इसकी कॉंग्रेस की तो कॉंग्रेस की स्तापना की समय भी गवरनर जनरल कौन था डफरीन कारण क्या था इस समय का इस समय नया सासक आजाता है थीबू नया सासक बन गया थीबू थीबूने क्या किया जो फ्रांसी सी विएतनाम में इस्तित्थ फ्रांशीशिवों के साथ सड़ेंतर रचना शुरू कर दिया, तो अंग्रेजोंने का आप हमारे खिलाब सड़ेंतर रचना रहे हो, इसलिए ब्रहमा का विले भारत में करना जरूरी है। तो पहला तो यह हो गया थीबू थता फ्रांशीशिव के बीच संपर्क थीबू और फ्रांशीशिव के बीच संपर्क थे जिसको अंग्रेज क्या कहते थे सडी अंतर दूसरा क्या हुआ एक सागवान की कंपनी थी सागवान की कंपनी थी इंडिया की उस पे थीबु ने जुर्माना लगा दिया वो इंडिया की नाम से रजिस्टर्ट थी लेकिन थी वो अंग्रेजों की तो उस पे इसने भारी जुर्माना लगा दिया थीबु ने जैसे ही जुर्माना लगाया तो व्यापारिक हानी को तो क परिणाम क्या रहा है ब्रमा का भारत में विले कर लिया ब्रमा का विले अठारा सो पिच्छासी में और गुनी सो पैंतीस तक अधिकार रहता है गुनी सो पैंतीस तो गुनी सो पैंतीस का वारत सासन अदिनियम आता है उसमें ब्रमा को बारत से वापस अलग कर दिया जाता है यह अपन अलग जो पढ़ेंगे एक्ट पढ़ेंगे उसमें आ जाएगा तो कारण क्या था थीबू नया सासक बना थीबू तथा जो वियतनामी इस्तित फ्रांचीसियों के बीच लगातार संपर्क बढ़ रहे थे जिसको अंग्रेज अपने खिलाब सड्यंतर मानते थे इसल दूसरा रीजन क्या था जो भारत की कमपनी थी सागवान की अंग्रेजी कमपनी थी उस पर थीबू ने भारी जुर्माना लगा दिया था तो अंग्रेज इस जुर्माने के खिलाब भी थे इसलिए युद्ध की गोश्णा कर दी आकर्मन किया और 1885 में विल्या कर लिया औ इसे एकोई के तःथ फिर कई स्थापना होती है फेले की स्थापना भी इसी एकोई के तहिए 1935 के अधिनियंके तहित तो इसमें लिखो कारण पहला लिखो आर्मा के राजा थीबू तथा विह सभी के बीच भर्डति निकट ताको ब्रह्मा की राजा थीवू तता फ्रांसीसियों के बीच बढ़ते शंपर्क को अंग्रेज अपने खिलाप सड्यंतर मानते थे। अंग्रेजी कंपनी पर थीवू द्वारा भारी जुर्माना लगाना। तो किसकी कंपनी थी है साग्वान की कंपनी थी अंग्रेजी कंपनी पर थीवू द्वारा भारी जुर्माना लगाना। तो तीसरा लिखो डफरीन ने युद की गोशना कर दी। गवर्नर जनरल कौन था लाड़ डफरीन। डफरीन ने आकरमन की गोशना कर दी। तथा 1885 में ब्रह्मा का भारत में विलेक कर लिया गया। ब्रह्मा को भारत से अलग कर दिया गया। अब अपन जो पडोसी राज्यों के साथ जो युद हुए हैं। अपन सबसे पहले देखते हैं अफगानों की साथ। अफगानों की साथ कितने युद हुए है। तीन। पहला देखते हैं अपन। प्रथम कवो आथा? 49 से 42। प्रेणाम देखते हैं अंग्रेजों की हार। अंग्रेजों की हार। गवर्नर कौन था उस समय है। ओकलेंड। संदी भी हुई थी क्या? पहले युद में। दित्य देखते हैं अपन। दित्य कव हुआ? 78 से 80। इसका कोई रिजल्ट नहीं है। इसमें संदी हुई थी कौन सी संदी? गमंडक की शंदी गमंडक शंदी और गवर्नर जनरल कौन था यहां पर? लॉर्ड लिटन लॉर्ड लिटन तरतिय कव हुआ? 1919 से 21 रिजल्ट कुछ नहीं है। गवर्नर जनरल कौन था? जेम्स फोर्ड। म्हें तो संदी होती है यहां पर रावल्पिंडी की संदी। रावल्पिंडी वर्त्मान में कहा है? pada पाइस्तान और यहीं पर पाइस्तानी आर्मी का हैड ओपिस है जैसे अमेरीकी सेना का है पेंटागन इसलिए उनकी जो सेना की रिपोर्ट आती है उसको बहुत है पेंटागन रिपोर्ट तो तीन आंगल अफगान युद हुए अठारा सो उननचाली से बैयालीस अठातर से असी गुनी सो गुनी से गुनी सो एक्कीस प्रथम युद के अंदर गवर्नर जनरल कौन था ओकलेंड दित्ये के अंदर कौन था लॉर्ड लीटन और तीसरे में चेम्स पोर्ड यहीं पर अपन देख लेंते हैं सिंध के साथ हु से 1843 में तुगिया था खिसी के समय किया था एलंबर्ग के समय कि relaxation वन्यतर किसंने रंगारीमिक गारति ने हम एब दसरीत तो कई पीआ था यिए था ने पीर ऐको पुक्रण तो प्रथम मेंगां हो Tibet List व teom 49-42, गवर्नर जनरल कौन था, ओकलेंड, दित्ये के समय, लोर्ड लीटन, समयावदी क्या थी, 1888-80, और तर्तिये कब होता है, 1911-21, गवर्नर जनरल कौन था, चेम्सपोर्ड, संदी कौन सी होती है, रावल पिंडे की शंदी, और सिंद का विले कब किया जाता है, 1843 में, गवर्नर जनरल कौन था, एलन बरो, और किस के नेतरतों में किया जाता है, चार्ल्स नेपियर के नेतरतों में, उसके बाद अपने देखे हैं, आंगल ब्रह्मा, इनके बीच में भी तीन हुए है, परत्थम हुआ था, 1824 से 26, गवर्नर कौन था, पहले में, लोड एम हश्ट, लोड एम हश्ट, संदी हुई कुछ, यांडवू की, यांडवू की, 1826, दिप्तिये में अपन देखते हैं, 1852, गवर्नर जनरल था, डल होजी, और तर्थिये के समय में अपन देखते हैं, अठारा सो इच्च्या से, इस समय था, डफरीन, डफरीन की समय, तो तीन युद होते हैं, आंगले और ब्रह्मा, पहला युद कब होता है, 1824 से 1826, दिप्तिये कब हुआ, 1852, गवर्नर जनरल कौन था, डल होजी, और तीसरा कब हुआ, 1885, गवर्नर जनरल, डफरीन, अब एक नेपाल के साथ भी अपन ने किया था, भी ले, नेपाल पे भी तो क्या था, इन्होंने, वो था, 1815, 16, और 1815, 16 में, गवर्नर जनरल आएगा, लार्ड हैस्टिंग्स, लार्ड हैस्टिंग्स ने सेना बेजी थी, किसके नेतरत में, ओक्टर लोनी के नेतरत में, और कुछ संदी भी होती है गया, संगोल आया, संगोली की संदी, तो संगोली की संदी, संगोली की संदी, इनको वापस देगो, अफगानिस्तान के साथ कितने युद्वे, पहला कब होता है, 1849 से 1842, गवर्नर जनरल कौन था, ओक्लेंड, संदी इसमें कुछ भी होती नहीं है, दितिये कब होआ, 1888 से 80, गवर्नर जनरल कौन था, लोर्ड लीटन, एक संदी होती है, गमंडक की संदी, गमंडक की संदी किस के साथ किती, याखूब खां के साथ, जिसमें इनको विदेश निती के अधिकार मिल गए, संदी होती है राउल पिंडी जिसमें विदेश निती का दिकार वे वापस त्यागने पड़े जो की थी अम्मा नुल्ला के साथ आप सोट नोट्स बना लोगे जैसे अब पड़ा है उसको जैसे इसके रीजन है तो यहां पे छोटे से तीन दो करण लिख लो यहीं पर तो यह 1843 में गर्णर घनरल एलन ब्रसा है और किसके नेतरतों में की चार्लज नेपिएर के नेतरत Li Mm के सब्सक्राइब सबदेख शेस की सब्सक्राइब जिसंत्य कनल कर दो पर फ्रांसीष्ट को बसने की आगया नहीं दिजाएगे तो यह वह गया इसकी बाद में अंगल ब्रमा तीन यूद हुए पहला वगा 1824 से 1826 इसमें कौन विज्य होते हैं अंग्रेज हो जाते हैं गवर्नर जनरल कौन था लारड एमस्ट दितिये कब होता है 1852 और तरतिये 1885 दितिये के समय गवर्नर जनरल डलो जी और तीसरे के समय डफरीन वो नेपाल का कब वहा 1815 से 16 के बीच संगोली की संधी होती है अब आगे अपन चैप्टर देखेंगे जो गवर्णर जनरल आए थे विविन उनके सब के क्या क्या काम थे क्या टाइम पिरेड था गवर्णर जनरल तो एक बर समझो अपने देखा था 1777 में अंग्रेजों ने जो सबसे बड़ी विजय प्राप्त की थी जिसके कारण भारत में इनका सामराजे इस्तापित वा था वो विजय कौन सी थी प्लासी और प्लासी के विजय के तैट इनको कहा का राजे मिला था हैं तो सबसे पहले अंग्रेजंई ने पद सरजित किया था क desar को नर को сможशा सारीथITY किया दा तो पहला सब्द है मैं का सभड मगाल का गोवंनर को सब्द था मैं ना कि पहला पाद यह बनाएंग के मैं बंगाल का गोवनर पी तो जैसे ही प्लासी में इनकी हुआ पी सफ़्यात बंगाल इनके अधिकार में आगया और पहला पद बनाया इन्होंने बंगालुला में पहला प्लायुलाई का इसनित्व अधिकार के नितरत में इन्होंने आठी की लड़ाई को तो एफ नमुटु फिर अपन देखते हैं, 1703 का regulating act आया, 1703 में regulating act आया, उसमें सब्द एक और जोड़ दिया, यहां पे जनरल सब्द और जोड़ दिया, तो वहां पद बन गया बंगाल का गवर्णर जनरल, बंगाल का गवर्णर जनरल, एक जनरल सब्द और जोड़ दिया यह, और उस समय था, भारत में 1702 से पिच्च्यासी तक, 1702 से पिच्च्यासी तक गवर्णर बन के आया था, बंगाल का गवर्णर बन के आया था, वारेन हैस्टिंग, वारेन हैस्टिंग, तो यह व्यक्ति क्या होता है, 1703 में रेगुलेटिंग आ गया, तो 1702 से लेके, चोतर तक तक तो यह रहता है, बंगाल का गवर्णर, क्या रहता है, बंगाल का गवर्णर, लेकिन regulating act आते ही बंगाल के governor को क्या सब्द जोड दिया गया बंगाल का governor general इसलिए चोतर से पिच्चाशी तक चोतर से 1750 तक यह रहता है बंगाल का governor general तो प्रसन यह पूचते हैं बंगाल का पहला governor general कोन था वारेन हैस्टिंग प्रसन दूसरा भी यहां बनता है बंगाल का अंतिम governor कोन था अंतिम governor कोन था तो यह था क्योंकि यहां से पद्ध समाप्त हुआ था उस समय यह था तो बंगाल का अंतिम governor कोन था हैस्टिंग बंगाल का पर्थम गवर्नर्ट कौन था वारेन हैस्टिंग लेकिन बंगाल का पर्थम गवर्नर्ट कौन था रोवर्ट कलायो इसके बाद फिर चैंज़ होता है 1833 में एक आता है 1833 का आएगा यह सारे एक्ट अपन बाद में देखेंगे इस उसमें क्या करते हैं गवरनर जनरल तो रखते हैं. गवरनर जनरल तो यू रखा, लेकिन च्वंकि उस समय तक भारत के बड़े चैतर पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था इसलिए वहां पर पर रख दिया भारत का गवरनर जनरल उस समय था विलिम बेंटिंग आया वा था और बेंटिंग का time period था गुणिस तो अठाइज से थी – इस प्रकार यह क्या रहा 1823 तक तो रहा बंगाल का गवर्णर जनल तो परशान पहाला की बन यूए बनता है बंगाल का पर्थम governor general कौन था ? वारेन हेस्ट इंग तो बंगाल का अंतिम governor general कहन था William benting फिर इसी में ये बन जाएगा बारत का पर्थम governor general कोन था ? William benting तो यहां था War Elliot हेसिट इंग कि और यहां पर बन जाएगा कि अब इसी में एक बर वापस देखो पहले प्ध क्या था बंगाल का गवार्नर कब था यह कब बना प्लासी के विजय के बाद प्लासी की विजय किसके नेतरत में उए तो रोबर्ट क्लाई तो रोबर्ट क्लाईव को बंगाल का पर्थम गवर्नर कहा गया गया 1703 का रेगुलेटिंग एक्ट आया रेगुलेटिंग एक्ट के तहट क्या किया पदणाम बदला गया पदणाम क्या हुआ बंगाल के गवर्नर की जगए गवर्नर जनरल सब्दाया उस समय बंगाल का गवरनर था वारन हैस्टिंग लेकिन जैसे एक्ट आया तो उस ने अपनी से सम्यावदी थी उह नाम से बिताइ बंगाल замеч इस प्रकार अपन कहीं सकते हैं बंगाल का अंतिम गवरनर कौं थो वारेन हैस्टिंग बंगाल का पर्थम गवर्नर जनरल कौन था वारेन हैस्टिंग ऐसे 1833 का एक्ट आता है उसमें भी पदनाम बदल जाता है बंगाल का गवर्नर जनरल की जगे क्या हो जाता है बारत का गवर्नर जनरल तो प्रसन यह बनता है बंगाल का अंतिम गवर्नर जन जनरल कौन वा बेंटिंग एक कुर्स अब्द आएगा पिर भारत का गवर्नर जनरल एवं वाइस राए यह 1857 की करांती की बाद वह यसराए यह होता है जब 1857 की करांती हो गई उसक्रांती के बाद मारानी विक्टोरिया गोष्णा पत्ति करती है उस गोष्णा के बाद यह सब्धवर जोड़ जोड़ गया वहाए यह इस लिए जोड़ गया उस्सम안 इपन भारत को देखें तो भारत occurs Sono दो तरह के चेतर थे एक था बिर्टिश भारत बिर्टिश भारत वो था जहां अंग्रेजों की सीधा पर्तेक्स नियंतरन था पर्तेक्स नियंतरन में थे जा अंग्रेज्जन का प्रत्यक्स नियंद्रन था और दूसरे थे देश रियासती है कि ये बरहतिया होते थे लेकिन आपने द Esse है tebt अद्रत्व समय कितनी स्क्राइ नहीं Burg ng खोते थे और देखते है 할 जा रहीं अंग्रेज सासन कर रहे थे कहीं पर रहते देशी राजा थे वह अभी तक क्या देखा गया अठारासो बाउन जब अठारासो अटालिस में गवर्नर जनरल बनके आया ता डलहोजी तो डलहोजी ने गोधनिशेद की अपना ही और गोधनिशेद निती के तया तो इसने ले सकते तो दत्तक पुत्तर जो नहीं ले सकते उनका उन्होंने कहा कि सीधा भारत में विलय कर लिया जाएगा तो यह माना गया कि देशी रियासवत ने भाग इसलिए लिया था समभालपूर थे इसलिए वह नहीं करें तरीके से सासन करो तो पिर कहा गया चलो यह थीख दॉला रह जाएगा लेकिन रियासतों से कौन बात करने जाए पिर कभी भी सरकार हो सकता है और अंग्रेज़ों के खिलाप आकर्मन कर दे तो उन्होंने सोचा रियासतों से से बातचीत करने वाला एक व्यक्ति होना चाहिए और वह व्यक्ति जो वह इसको आवाज को पूछा दे उन तक उनकी आवाज को यहां तक पूछा दे इसलिए यह सब्द और चोड़ दिया गया इसमें वायस रहा है तो इस समय उस समय था अठारासो ठावन तक कोण सपर दे चल रहा था ते टीज के बाद भारत का गवर्णर जनरल तो उस समय व्यक्ति आ गए था अठारासो चपण में अठारासो चपण से लगवाग अठारासो एकसट या बासट ऐसे है वहां तक रहता है लोड कैनिंग लोड कैनिंग जब अठारासो ठावन में गोशना आई कि अब कोन होगा पदनाम क्या बदल दिया गववर्णर जनरल के सासात वाईस राइड और जोड़ जिया तो अपने यह कह सकते हैं बारत का अन्तिम गववर्णर जनरल कोन हुआ में वाईस राइग है और भारत का प्रत्थम गवव तो उस समय कौन था अन्तिम माउंट बेटन माउंट पेटन ये था सवतंतर भारत का ब्रेटिश भारत में तो इसको अन्तिम कह सकते हैं और सवतंतर भारत का प्रथम कह सकते हैं और सवतंतर भारत का प्रथम भारते कौन था सी राज गोपालाचारी यह दक्षिन भारत के नेता थे गोपालाचारी इन्होंने फार्मुला भी दिया था भारत पाहिस्तान के लिए तो यह अपन ने देखा पहले इतियास सबसे पहले पद कौन सा बना बंगाल का गवर्नर पद क्या बना बंगाल का गवर्नर उस पद पे पेहले नियुकतिक किसकी हूऑ रॉबर्ट क्लाईव की उसके बाद में 17jam 733 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहट बंगाल के गवर्नर को क्या बना दिया भारत का गवर्नर जनरल इसलिए पद बन गया भारत का गवर्नर जनरल उसमें कौन थे विलियम बैंटिंग तो विलियम बैंटिंग के लिए अपन यह कह सकते हैं यह बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल तथा बारत का पर्थम ग अच्षानींग भारत का अंतिम गवारनरनर जनल्कों था अज्वारत का आन्टिम गवौनरनर जनल एवं वस्राह कोई था माउंट यह उतन पर भारत पर्थम कौन था माउंट वेटन और सवतंत्र भारत का पर्थम भारती राज गोपालाचा बाद में इस पद को शमाप्त कर दिया गया और यह पावर आगई राश्टपती के पास बारत में पर्थम भारत चुनाव कब हुए थे और आजाद कब हो गया था बारत तो यह पांस साल देश कैसे चला पांस साल देश किसने चलाया सवीदान सबाने गुनी सो सैंतालिस के जो भारत सरकार अदिनियम था उसमें यह कह गया जब सवीदान सबा जब सवीदान बनाएगी तब तो यह सवीदान कैलाएगी उस समय तो आज डेक्स्ता करते थे राजिंदर परशाद यही संस्ता थी संसद का काम वी ऐए कर रहे थी तो उस उस समय देख्षता करते थे जब यह सवीदान बनाती ती जब यह संसद का काम अध्यक्स्ता कों करते थे इसकी जेवी मावलंकर तो पांस साल देश इसने चलाया था चुनाव परतंबार गुनी सो बावन में होते हैं तो इसमें लिख लो गवर्नर जनरल का इतिहास इसमें कैब पीछे जो अपने पढ़ाया है काफी तो वो ही कवर हो जाएगा इसमें गवर्नर जनरलों का इतिहास इसमें उनकी जो वीविन नीतियां है पोलीश है उनको भी अपन थोड़ा थोड़ा देख लेंगे पहला पद लिखो इसमें बंगाल का गवर्नर बीचों बीच लिख लेना ऐसे बंगाल का गवर्नर इसमें लिकू यह पद प्लासी की विजे की बाद बनाया गया था यह पद प्लासी की विजे की बाद बनाया गया था रोबर्ट कलाईव बंगाल का पर्थम गवर्नर था रोबर्ट कलाईव बंगाल का पर्थम गवर्णर था इसके आगे एक लाइन डालो कि 1703 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहथ 1703 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहथ बंगाल के गवर्णर को गवर्णर जनरल बना दिया बंगाल का गवर्णर सब्द की जगह हो गया बंगाल का गवर्णर जनरल तो फिर एक लाइन डालो बंगाल का गवर्णर जनरल इस में लिकलो वारेन हैस्टिंग बंगाल का पहला गवर्णर जनरल था वारेन हैस्टिंग बंगाल का पर्थम गवर्णर जनरल था इस में लिकलो बंगाल का अंतिम गवर्णर भी यही था यहां ओली सब्द लिकना है गवर्णर तो बंगाल का पर्थम गवर्णर जनरल था बंगाल का अंतिम गवर्णर ताइम पिरेड था इसका बहतर से पिच्च्चा से फिर नेक्स्ट लाइन लिको 1833 के एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्णर जनरल को बंगाल के गवर्णर जनरल को बाहरत का गवर्णर जनरल बना दिया गया इसमें लिको विलियम बेंटिंग विलियम बेंटिंग बाहरत का पर्थम गवर्णर जनरल था बंगाल के गवर्णर को बाहरत का गवर्णर जनरल बना दिया गया और इसमें क्या लेख सकते हैं तथा यह बंगाल का अंतिम गवर्णर जनरल भी था तथा यह बंगाल का अंतिम गवर्णर जनरल भी था उसके बाद पद क्या बन जाएगा इसमें नेक्ष्ट लेको जनरल को भारत के गवर्णर जनरल को गवर्णर जनरल एवं वोईस राइब बना दिया गया भारत के गवर्णर जनरल को भारत का गवर्णर जनरल एवं वोईस राइब बना दिया गया इसमें लेको विलियम बेंटिंग भारत का लार्ड कैनिंग भारत का पर्थम गवर्णर जनरल भारत का प्रथम गवर्णर जनरल एवं वाइस राइब था और इसे में क्या लिख देंगे तथा भारत का अंतिम गवर्णर जनरल भी यही था तथा भारत का अंतिम गवर्णर जनरल भी लोर्ड कैनिंग ही था तथा अंतिम गवर्णर जनरल भी भारत का यही था अठार। सतावुन की किरान थीनी की समय होती है, लाड कैनिंग की समय। अब लास्ट में कहा लिकेंगे, बारत का अंतीम गवर्नर ज गवर्नर जनेरल एम वाइस रा य लाड माूंट बेटन था, लाड माूंट बेटनchev भारत का अंतिम गवर्नर जनरल एवं वोईसराय था इसी में आपने लिख सकते हैं कि यह सवतंतर भारत का पर्थम वाईसराय एवं गवर्नर जनरल था यह भारत का सवतंतर भारत का पर्थम गवर्नर जनरल एवं वाईसराय था और सवतंतर भारत का पर्थम भारतिय गवर्नर जनरल कोण बना राज गोपालाचारी तो लास्ट इसमें लिख लो राज गोपालाचारी स्वतंतर भारत के पर्थम भारति गवर्नर जनरल थी अब सब से पहले अपने क्या लिया था बंगाल का गवर्नर अब देखते हैं अपन बंगाल के गवर्नर जनरल कोन-कोन बने तो बंगाल के गवर्णर बंगाल का पहला गवर्णर कब बनता है 1757 और पद का खतम कब हो जाता है 1714 में तो 1757 में कौन बना कलाईव यह 1760 तक रहता है तो पहला था रोबर्ट कलाईव रोबर्ट कलाईव के बाद कुछ समय तक रहता है होल वेल काल कोठरी जो गठना थी उन वाला लेकिन इसका कम समय रहता है होल वेल के बाद बनता है वेंसी टार्ट होल वेल के बाद बनता है वेंसी टार्ट और वेंसी टार्ट का टाइम पिरेट रहता है 1760 से 1765 वेंसी टार्ट के बाद एक बार फिर रोबर्ट कलाईव को भीजा गया, रोबर्ट कलाईव को वापस क्यों भीजा गया था, बक्सर के युद के बाद बंगाल, बिहार, उडिसा एक साथ इनके अधिकार में हो गए, इसलिए उनसे वापत बातचीत करने के लिए कलाईव को कलाईव फिर दो साल आता है, 1765 से 1766, उस समय में उसने कई किये, जैसे द्वैद सासन चलाया था, द्वैद सासन उसी समय शुरू किया था, 1765 में, इलाबाद की दो संदी करता है, और एक सोसाइटी ओफ ट्रेड का निर्मान किया, कलाईव के बाद वापस आता है, एक व्यक्ति आता है, वेरेलस्ट, वेरेलस्ट रहाता 1766 से उनतर तक, वेरेलस्ट की समय एक युद हुआ था, लिखाया था मैंने, आंगल मैं सूरू युद, प्रथम आंगल मैं सूरू युद, तो 1777 से 60 कोन रहता है, रोबर्ट कलाईव, कलाईव के बाद कुछ समय के लिए कौन रहता है, होल वेल, ये कारे-कारे गवर्नर रहा, पढ़ क्या रहे हैं अपन बंगाल के गवर्नर, कलाईव के बाद कोन आता है, वेंच सिटार्ट, वेंच सिटार्ट कब तक रहता है, 60 से 65, फिर वापस कलाईव आया दूसरी बार, 65 से 60, 60 से 69 कोन रहा, वेरे लस्ट, फिर इसमें देखते हैं, 1789 से 25 तक, इसमें रहता है कल्टियर, कल्टियर, और बैतर से शोंतर तक कोन रहेगा, वारी इन हैस्टिंग, इसके बाद बंगाल के गवर्नर का पद समाप्त कर दिया गया, और पद क्या बना, बंगाल का गवर्नर जनरल, तो बंगाल के गवर्नर पहला कोन था, रोबर्ट कलाईव, कब तक रहता है, 57 से 60, 60 से 65 वापस कलाईव, 65 से 67 तक कलाईव, और 69 से उनतर तक वेरेलस्ट, और 69 से बैतर कर्टियर, और बैतर से चोतर वारेन हैस्टिंग, ये हैं बंगाल के गवर्नर, पर्थम गवर्नर जनरल कोन था, रोबर्ट कलाईव, और बंगाल का अंतिम गवर्नर कोन बना, वारेन हैस्टि उसके बाद प्द्य सरजित हो जाता है बंगाल का Governor General अट तो भारत बंगाल का पर्थम Governor बनाम कलायो और बंगाल का अंतिम ंगवर्न बना वारेन हैस्टिंग और बंगाल का पर्थम गवर्नर जनरल कोन बन जाएगा वारेन हैस्टिंग अब आगे next class में देखेंगे इनको लिख लेना